दोस्तों आज ऐसे मौके पे एक और चीज़ आप लोगों से जिक्र करना चाहेंगे हम जैसा कि आप जानते हैं, हैदराबाद शहर एक इंटरनेशनल बिजनेस डेस्टिनेशन बन चुका है आज की तारीख में हर बड़ी-बड़ी कंपनी का इंवेस्टमेंट, नए-नए बिजनेस कंपनिया, वर्ल्ड इस्टैबलिस्ट नेम्स हैदराबाद में आ गई हैं और आने के लिए तैयारी भी कर रही है पिछले हफ़ते वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी, आमेजन भी यहां आई तो ऐसे मौके पे हम लोग चाहते हैं कि मीडिया के तरफ से एक अवेरनेस कैमपेन हो और मीडिया का रोल हम लोग के साथ मिलकर हैदराबाद शहर को एक sound free, honking free city बनाए जैसा कि आप जानते हैं वीदेशों में, योरोप में और अमरीका में अगर आप बड़े बड़े शहरों में जाते हैं तो वहाँ noise pollution बिलकुल नहीं होता है, honking बिलकुल नहीं होता है noise pollution free city बनाएंगे और इसमें हम लोग social media का भी use करेंगे जिसमें कि हम लोग social media पे, print media पे, electronic media से publicity create करके, awareness create करके noise pollution को कम करेंगे इसमें हमारा intention case book करना नहीं है, हमारा intention है awareness create करना, self-realization होना इसमें हम आप लोगों से उमीद करते हैं कि इस mission को media का पूरा support होना चाहिए ये पूरा mindset change होने के लिए बिना media के support की ये नहीं होगा तो I request all of you to kindly take care of this and खास करके जो नए generation के बच्चे हैं जो छोटे बच्चे हैं, उनका support इसमें ज्यादा होना चाहिए आप लोगो मालूम होगा कि छोटे बच्चे, दो साल के बच्चे, छे महीने के बच्चे उनके कान पे बहुत बुरा असर पड़ता है होरन से long term में उनको इससे बीमारी होती है तो इसलिए हम लोग हैदराबाद को आने वाले कुछ weeks में, कुछ महीनों में ये special drive करेंगे और इसमें मुझे यकीनन पूरा भरोसा है कि आप लोग हमारे साथ है Thank you